नमस्कार दोस्तों, health tec चैनल पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको medisalic ointment के बारे में जानकारी देंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे कि इस क्रीम का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में कर सकते हैं, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसकी market price, content, side effect, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। और साथ में जानेंगे कि क्या इसको चेहरे पे भी लगाया जा सकता है गोरा होने के लिए या नहीं। तो फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको इसके बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, medisalic ointment इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो एक सौ चालीस रुपये इसकी मार्केट प्राइस है और इसको टार्क्यू कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, ये 20 ग्राम की पैकिंग में आता है और बहुत ही मशहूर है, हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें क्लोबेटासोल प्रोपियोनेट और सैलिसिलिक एसिड होता है। फ्रेंड्स, इस क्रीम का इस्तेमाल दांत खाज, खुजली, फंगल इन्फेक्शन या बैक्टीरियल इन्फेक्शन, इन सब समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स, शरीर में कहीं पे भी दाने निकल रहे हों या उसमें खुजली हो रही हो, लाल चकत्ते हो गए हों, तो इन सबको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही बेहतरीन क्रीम है और बहुत ही बेहतर रिजल्ट है। फ्रेंड्स, इसमें जो क्लोबेटासोल प्रोपियोनेट होता है वह एक स्टेरॉयड है और ये एलर्जी की प्रक्रिया को ठीक करता है, जैसे कि शरीर में दाने हो गए हों या खुजली हो रही है तो इन सब समस्याओं को ये ठीक करता है। तो फ्रेंड्स, स्किन इन्फेक्शन के लिए ये बहुत ही बेहतरीन क्रीम है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। लेकिन कुछ लोग इसको चेहरे पे भी इस्तेमाल करते हैं तो वो भी ठीक है, लेकिन इसका इस्तेमाल सिर्फ रात में करना चाहिए और इस्तेमाल करने से पहले इसको थोड़ा सा लगा के देख लें कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं हो रहा है। अगर साइड इफ़ेक्ट हो रहा है तो इसको ना लगाएं। और इस क्रीम का इस्तेमाल अगर फेयरनेस के लिए कर रहे हैं तो धूप से बचना होगा, क्योंकि धूप में निकलने से इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस क्रीम का इस्तेमाल दांत खाज, खुजली और स्किन इन्फेक्शन के लिए कर रहे हैं तो कैसे इस्तेमाल करना है उसके बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जिस जगह भी दांत खाज खुजली हुई हो उस जगह को अच्छी तरह से साफ़ कर लें, पानी से धो लें और उसके बाद जब सूख जाए तो इस क्रीम को दिन में कम से कम दो बार लगाएं। ऐसा करने से फंगल इन्फेक्शन, दांत खाज खुजली बहुत ही जल्द ठीक हो जाता है। और फ्रेंड्स, medisalic ointment को इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लेना चाहिए, उसके बाद इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, जान लेते हैं medisalic ointment के कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस क्रीम के जो साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि जिस जगह पे भी इसका इस्तेमाल कर रहे हैं उस स्थान पे जलन महसूस हो सकती है, खुजली हो सकती है, दाने निकल सकते हैं या त्वचा पतली हो सकती है, त्वचा लाल हो सकती है, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो इसको बंद करके अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी medisalic ointment के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।